कडाई पनीर जो काफी इजी तरीके से बनेगा तो सबसे पहले हम उसके लिए लेंगे एक अनियन जो की स्लाइसली चॉप्ट है डो टेमाटोस जो रफली चॉप किये गए है एक अनियन और कैप्सिकम जिसके मैंने क्यूप्स कट किये हैं साथ ही लेंगे हम एक कब दूद उस दोड़ा काजू और जीरा जो प्राइब तो प्रैटमी जो पाउड़ा एक धिर टॉड़ा काजू और जीरा रहा उसी के साथ मेने लिया है में है ड्राइ इंग्रेडेटियंट यो कि में हमारे रेसिपी का उच्छाबी शुरू किया जांस है तो पनीर को मैंने नारी नीच किया है सॉल्ट और जो हमारा ड्राय मिक्शर है उसको मैंने मिक्स किया है लगबख तीन टेबल स्कून बनेगा वो मिक्शर उसमें से वान टेबल स्कून मैंने इसमें डाला है और मिक्स कर लिया है अच्छी तरीके से अब एक पान में ओई लेना है लगबख तू अन हाफ टे अब पनीर के पीसे सो चुके हैं हमारे लगबक दो से तीन मिनिट के बाद आप देख सकते हैं ओवर कुक ना कीजिए क्योंकि इसका मॉइस्टर रोड जाएगा वही सेम ओईल में आपको सौटे करना है अनियन और कैपसिकम लगबक एक मिनिट के लिए इसे कुक नहीं करना है पस हाई फ्लेम पर सौटे करना है अब इसे मैं निकाल लूँगे और साइड में रख लूँगी तब तक वही सेम ओईल में हमें एड़ करना है अनियन टेमैटो कोरियांडर लीव जिंडर गालिक और कैश्यू और जो हमारा सिनिमन स्टिक है वो उसे के साथ आड़ हो जाए अब यह हो चुका है अब मैं इसे मिक्षर में निकाल के इसका थिक फाइन पेस्ट बना लूँगी आप ज़रा सा पानी आड़ कर सकते हैं अब इसका पेस्ट बन चुका है मैंने और एक्स्ट्रा नहीं आड़ किया है सेम पान में मैंने वही ओईल में वही मिक्षर पेस्ट जो हमने बनाया है वो मैने आड़ किया है इसे है भी मीडियम फ्लेम पर रखना है बेई लीव ण करना और जमहना रॉय मसाले है उसे भी मैने आड़ कर लिया है अब इसे लिट किलोगर के के आपको 파च्प प्लेट के लिए पकाना थे और दो पानी में जो मिक्स्रम में मसाला पीचा ता वहीं डाला है और साथी मैंने एक कप ढूद्ध भी आड़ कर दिया है अब इसमें बॉइल आचुका है इसमें सॉल्ट आड़ किया है मैंने और इसमें ढग दिया है पास मिनट बाद आप देख सकते हो एक आइल का लेयर आ अब मैं कसूरी मेती क्रेश करूंगी इसमें इसे फ्लेवर काफी अच्छा आएगा अब मैं इसे ढग दिया है लग पाच मिनिट के लिए अब देख सकते हैं हमारी ग्रेवी रेडी हो चुकी है आप इसे एंजॉय कर सकते हैं जिसे राइस के साथ पसंदे राइस के साथ जिसे बटर नान के साथ नान के साथ और मेरे घर पिता चपाती बनी है तो हम उसके साथ तो आप जरूर ट्राइ किजिए काफी सिंपल रेसिपी है जो घर के इंग्रीडियन से ही बनता है आपको एक्स्ट्रा पनीर मसाला या कोई और मसाला जरूरत नहीं है जो आपके घर पे अवेलेबल आपसे मसाला यूज कर सकते हैं तो प्लीज ट्राइ किजिए और मुझे जरूर बताएं आपकी रेसिपी कैसी बनी है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में